दोस्तो अगर आपको अपने सपने में बिल्ली दिखाई दिया है तो इस तरह का सपना आपके लिए सुफल देने वाला सपना भी हो सकता है और असुफल देने वाला भी सपना हो सकता है अभी इस बात के ओपर डिबैंड करता है कि आपने अपने सपने में बिल्ली को किसा वस पर डिबेंड करता है दोस्तों अगर आप अपने सपने में बिल्ली को देखते हैं जिसमें कि वह अगर काले रंग की है तो ये सपना आपके लिए सुफल देने वाला सपना माना गया है ये सपना इस बात की और इशारा करता है कि आपके घर में कोई नेगिटीव उर्चा जाती है जिसे हम बूत प्रेद, पिसाच, छलावा या चुडैल के रूप में भी जानते हैं ये सभी काली सक्तियां होती है और जिस भी घर में अपना वास बना लेती है वहाँ पर ये तबाहिला देती है और जब आपको अपने सपने में काले रंग की बिल्ली दिखाई द जाएगी तो आपके इस्ट देव इन नकारात्मक्ष शक्तियों के आपके घर में बिल्कुल भी नहीं आने देंगे जिससे आप और आपके परिवार के सभी सदस्या इनसे बचे रहेंगे वहीं दोस्तों अगर आप अपने सपने में सफेद रंग की बिल्ली देख लेते है तो यह सपना आपके लिए सुब नहीं माना गया है यह सपना इस बात के और इशारा करता है कि अगले कुछ दिनों में आपको किसी भी तरह की धनहानी देखने को मिल सकती है तो अच्छा यहीं होगा कि आप कुछ दिनों तक अपने सभी डिसीजन बहुती सोच समझ कर ले और अपने पैसों को बहुती कंजूसी के साथ खर्च करें जिससे आप इस तरह की मुसीबत से खुद को बचा पाएंगे वहीं दोस्तों अगर आप अपने सपने में बिलोटा और बिल्ली को आपस में लड़ते हुए देखते हैं तो यह सपना आपके लिए अच्छा नहीं माना गया है इस सपने का मतलब है कि अगर आप कोई साधी सुदा वेक्ती हैं तो आपके रिस्तों के बीच में मन मुटा होने वाला है बात इतनी बढ़ सकती है कि मार पिटाई की भी नोबत आ सकती है और अगर आप अभी कुआ रहे हैं तो आपका अपनी प्रेमी या प्रेमी का के साथ बहुती बड़ा जगड़ा हो सकता है तो दोस्तों समझदारी इसी में रहेगी कि आप कुछ समय तक अपने पार्टनर की गलत बातों को इग्नोर करें जिससे आपकी लड़ाई में चांस बहुती ज़्यादा कम हो जाएंगे दोस्तों अगर आप अपने सपने में बिल्ली को बच्चे देने के बाद जो जेल गिराती है जिसे हम सरीर के अंदर की गंदगी भी कह देते हैं उसे देख लेते हैं तो ये सपना आपके लिए बहुती ज़्यादा सुफल देने वाला सपना माना गया है ये सपना इस बात की ओर इशारा करता है कि बहुती जल्द आपको बहुत सारा धन पिराप्त होने वाला है अब ये धन आपको किसी भी रूप में पिराप्त हो सकता है जो कि समाज में अच्छा नहीं माना जाता है लेकिन फिर भी आपको इतना अधिक धन मिलने वाला है कि आपने इसके एक बारे में कोई भी कलपना नहीं की थी दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको बहुत जाद अच्छी लगी होगी इसलिए अपने चैनल को सपोर्ट करने के लिए सबस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें और सबसे जरूरी काम कमेंट बॉक्स में जाकर हरर मादेव, जैसरी राम या फिर जैरादेकिश जरूर लिखें